हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल में। आप देख रहे हैं Technical Stocker. आज हम बात करने वाले हैं Aarnav Fashions के बारे में। एंड जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसके क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट है वो अभी तक आया नहीं है, किस डेट को आने वाला है उसके ऊपर हम बात करेंगे। और सेकंड हम बात करेंगे कि क्या अभी तक अभी हमें इस शेयर को होल्ड करके रखना चाहिए या शेयर को सेल कर देना चाहिए, या हमें बेस्ट टाइम है या बेस्ट अपॉर्चुनिटी है इस शेयर में फ्रेश एंट्री लेने का। तो इसके ऊपर हम सारा कुछ डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को आप एंड तक देखें एंड साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि कंपनी का जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है वो किस डेट को आने वाला है। तो वीडियो में आप बने रहें। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ बिना टाइम वेस्ट करे। तो जैसे कि हम बात करें Aarnav Fashions के बारे में, तो लगभग इस स्टॉक का प्राइस पिचासी रुपये पाँच पैसे पे इसे ट्रेड कर रहा है। लगभग काफ़ी ज़्यादा दिनों से इसमें जो है लोअर सर्किट देखने को मिल रहा है। अगर हम देखें तो लगभग इस स्टॉक में 30 दिसंबर से लगातार लोअर सर्किट देखने को मिला है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं लगभग कंपनी ने जो है दो सौ दो रुपये का हाई बनाया है। और इसके एक साल के रिटर्न की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पे आप देख सकते हैं एक साल में कोई रिटर्न नहीं दिया, छः महीने का भी रिटर्न बेकार है। तो हम बात करने वाले हैं इस स्टॉक के, सबसे पहले हम बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स की। अगर हम कंपनी के फंडामेंटल्स देखें तो वो हम देख लेते हैं। कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा लगातार काफ़ी ज़्यादा लोअर सर्किट देखने को मिला है। तो सबसे पहले हम देखें तो कंपनी एक टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी है। एंड सेकंड अगर हम इसके फंडामेंटल्स के ऊपर नज़र डालें तो कंपनी फंडामेंटल्स की तरफ से काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट कैपिटल एक सौ अट्ठाईस करोड़ का है, एक स्मॉल कैपिटल कंपनी है। R O R O C company काफ़ी अच्छी है एंड डिविडेंड भी यहाँ पे लगभग zero point five nine percent का देती है। एंड जो हाई है वो कंपनी ने लगभग दो सौ दो रुपये का बनाया है। तो हम इस, इस वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि जिन्होंने दो सौ रुपये पर या दो सौ दो यानी कि हाई लेवल पर इस स्टॉक को बाय करा था तो उसको क्या करना चाहिए, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। वीडियो में आप बने रहें। और अगर हम इसके बारे में बात करें तो कंपनी ऑलमोस्ट debt free है। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी पास बिल्कुल भी डेप्ट नहीं है, लगातार कंपनी जो है debt free है। एंड अगर इसके क्वार्टर की बात करें सितंबर तक की, तो यहाँ पे आप देखें कंपनी की सेल जो है लगभग स्टेबल है, आठ करोड़, चौदह करोड़, फिर पाँच करोड़, दस करोड़। तो आप देखें तो कंपनी की जो सेल है वो स्टेबल है। एंड अगर हम बात करें कंपनी के बैलेंस शीट की, तो बैलेंस शीट पर अगर हम नज़र डालें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी की जो रिजर्व है वो लगातार कंपनी इंक्रीज़ कर रही है। बोरोइंग्स कंपनी के पास लगभग जो है जीरो है, यानी कि कंपनी ऑलमोस्ट debt free है। शेयर होल्डिंग की पैटर्न की बात करें तो लगभग सत्ताईस परसेंट की promoters holding and public holding जो है बहत्तर परसेंट है। तो सबसे पहले हमने देखी कंपनी Fundamentally Strong है, कंपनी कर्ज मुक्त है, सेल भी कंपनी की जो स्टेबल है। एंड थर्ड चीज़ हमने देखी कि ये नेगेटिव पॉइंट कंपनी में ये देखने को मिला कि जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, ट्वेंटी सेवन परसेंट के आसपास। तो अब हम बात करेंगे क्या इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले जिन्होंने इस स्टॉक को हाई लेवल पर बाय करा था लगभग दो सौ रुपये पर, वो अभी होल्ड करके रखें, कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट का इंतजार करें। और कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट पॉजिटिव आता है तो इस स्टॉक में रैली देखने को मिलेगी। एंड वैसे भी आपको पता है कि मार्केट काफ़ी ज़्यादा क्रैश हो रहा है, लगातार तीन चार दिन से लगातार मार्केट में क्रैश यानी कि नेगेटिव मार्केट जा रहा है। तो आप खुद सोच सकते हैं जो कंपनी स्ट्रांग थी, जो कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग थी, जो काफ़ी अच्छा थी, जो कंपनी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी थी, उनके भी शेयर के प्राइस नीचे गिर रहे हैं। तो आप इतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इसमें जो है बाउंस बैक देखने को मिलेगा इतनी जल्दी, क्योंकि आपको पता है मार्केट काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर रहा है। फॉरेन इन्वेस्टर्स जो है एफ आई आई काफ़ी ज़्यादा सेलिंग कर रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं कि मार्केट में अभी गिरावट देखने को मिल रही है। तो एंड सेकंड चीज़ रही, अब इसके क्वार्टर थ्री अगर कंपनी का काफ़ी अच्छा आता है तो इसमें बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। तो अभी आप शेयर को होल्ड करके रखें। एंड एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं, अभी मार्केट काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर चुका है। जो कंपनी यानी कि जो फंडामेंटली कंपनी स्ट्रॉन्ग थे, जो कंपनी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग थे, जो प्रॉफिट मेकिंग कंपनी थे, उनके शेयर के प्राइस काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर चुके हैं। तो आपके पास बहुत ही अच्छा मौका है इस समय स्टॉक को उठाने का, यानी कि स्टॉक को जो कंपनी गुड कंपनी है, जो बढ़िया बढ़िया कंपनी है, वो उनके प्राइस जो है नीचे गिर गए हैं, यानी काफ़ी ज़्यादा कम प्राइस में वो अभी आपको मिल रहे हैं। तो उन स्टॉक को आप उठा लें, पोर्टफोलियो में होल्ड करके रख लें। उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा कि कौन कौन से स्टॉक्स हैं जिनको आपको इस समय पर यानी कि इस गिरते हुए मार्केट में आपको बाय करने चाहिए। तो उसके ऊपर अगली वीडियो आ जाएगी, तो आप उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो अब हम बात करते हैं इस स्टॉक के बारे में कि कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट किस डेट को आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी की जो बोर्ड मीटिंग है वो उनतीस एक दो हज़ार बाईस यानी कि उनतीस तारीख उनतीस जनवरी दो हज़ार बाईस को जो बोर्ड मीटिंग है किससे रिलेटेड क्वार्टर, यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं financial result and the end of इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, यानी कि उनतीस तारीख को जो है बोर्ड मीटिंग है जिसमें जो है कंपनी का जो क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो अनाउंस किया जाएगा। तो उनतीस दिसंबर उनतीस जनवरी दो हज़ार बाईस को कंपनी का जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है वो आने वाला है। तो आप उनतीस जनवरी तक का आप वेट कर सकते हैं। एंड सेकेंड चीज़ फंडा में ऐसे कंपनी की अगर हम बात करें तो कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, फाइनेंशियली भी कंपनी स्टेबल है, काफ़ी अच्छी है एंड प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। तो आने वाले समय में हम कह सकते हैं कि इस स्टॉक में काफ़ी अच्छा रैली देखने को मिल सकता है, काफ़ी अच्छा रिटर्न ये स्टॉक दे सकता है। लेकिन हमें अभी जो है क्वार्टर थ्री का रिजल्ट का वेट करना चाहिए, बिकॉज आप सोच आप देखें तो जो बड़ी बड़ी कंपनी है उनके भी रिजल्ट जो है काफ़ी ज़्यादा ख़राब आ रहे हैं। तो इसलिए आप थोड़ा सा जो है पेशेंस रखें, वेट करें, रिजल्ट का इंतजार करें उनतीस दिसंबर उनतीस जनवरी तक का, उसके बाद आप कोई डिसीजन लें, उसके बाद आप जो बाय या सेल कर सकते हैं। तो वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।